भारतीय जनता पार्टी ने जो बात कही है, भव्य गुजरात, वैभवशाली गुजरात और अग्रसर गुजरात, आज उसको यथार्थ में लाने का काम BJP ने पिछले 27 सालों में किया है। और विशेष रूप से 20 साल पहले जब मोदी जी ने गुजरात की बागडोर संभाली, उसके बाद गुजरात ने भव्य गुजरात भी देखा, वैभवशाली गुजरात भी देखा और अग्रसर गुजरात भी देखा, और अब इसको और एम्पलीफाई किया जा रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि गुजरात ने अब यह तय किया है कि गुजरात में एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी तैयार करनी है और वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर गुजरात में तैयार हो रहा है। जिस प्रकार से मेट्रो का काम 2004 में संकल्पित हुआ, लेकिन काम शुरू होने के लिए मोदी जी लगे और आज मेट्रो का पूरा जाल चाहे अहमदाबाद हो चाहे अलग-अलग शहरों में हमको दिखाई पड़ता है। और इतना ही नहीं तो पिछले 20 सालों में कृषि की आय, कृषि का जो जीएसडीपी है, 9000 करोड़ से 2 लाख करोड़ तक ले जाने का काम ये प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व में किया है। चाहे शहर हो चाहे गांव हो, हर जगह विकास हुआ है। और आज देश के अत्यंत विकसित इस प्रकार के राज्यों में गुजरात का शुमार होता है। विशेष रूप से भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में किसानों के लिए, युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए जिस प्रकार के कार्यक्रम रखे हैं और गरीबों के लिए भी, चाहे फिर वो आयुष्मान भारत में 10 लाख तक उसको ले जाने की बात हो या ओलंपिक में गुजरात के युवा ये देश का नाम रोशन करे, इसके लिए बनाई गई योजना और इंफ्रास्ट्रक्चर हो या 20 लाख रोजगार का सृजन करने की बात हो, ये मोदी जी की पार्टी है, जो कहती है उससे ज्यादा करती है। इसलिए मुझे लगता है कि ये 5 साल गुजरात को और तेजी से विकास की ओर ले जाएंगे और आम आदमी का सपना पूरा करने का काम फिर एक बार गुजरात में होगा। मैं आपके माध्यम से प्रदेश की जनता को अपील करता हूं कि आपका बढ़ चढ़कर आशीर्वाद फिर एक बार मोदी जी को मिले, भूपेंद्र भाई को मिले, प्रदेश की सरकार को मिले, भारतीय जनता पार्टी को मिले।